जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका VS Academy के चैनल पर। और VS Academy के चैनल पर आज आपको मिलेगा Army Agniveer 1600 मीटर का बेहतरीन वर्कआउट, क्योंकि अभी जस्ट रिजल्ट आया महू एआरओ और भोपाल एआरओ का, और जैसे रिजल्ट आया उसके दो चार दिन के बाद आपकी फिजिकल की डेट भी आ गई। बहुत सारे बच्चे जिनके अच्छे नंबर थे फिजिकल की तैयारी स्टार्ट कर चुके थे दस पंद्रह दिन पहले। कुछ बच्चे जो थे पहले से कर रहे थे, कुछ बच्चे रिजल्ट के बाद चालू चालू करेंगे। एक बड़ा ही कंफ्यूजन है कि अब किस तरह वर्कआउट का प्लान किया जाए। कोचों को भी इस बारे में थोड़ा विचार करना पड़ेगा किस तरह से वर्कआउट प्लान किया जाए, क्योंकि कम से कम तीन से चार महीने का फिजिकल ट्रेनिंग का प्रोग्राम बनाया जाता है, जिसमें स्ट्रेंथ और इंड्योरेंस को मुख्यतः बेस ट्रेनिंग माना जाता है। बेस बेस मतलब आधा ट्रेनिंग माना जाता है, आपका ऑक्सीजन वर्कआउट होता है। अब बेस आपका बना नहीं है, लेकिन सीधे सीधे आपको बीस दिन बाद, आज से बीस पच्चीस दिन बाद आपको दौड़ने जाना है, तो किस तरह से वर्कआउट करें कि हम फिजिकल को क्वालिफाई कर पाएँ। अब इसके अंदर जो पहले से थोड़ा थोड़ा कर रहा था उसको निश्चित रूप से लाभ मिलने वाला है, और जो नहीं कर रहा था उसको थोड़ी तकलीफ होने वाली है। मैंने अपने 25 साल के अनुभव से एक ऐसा वर्कआउट प्लान किया है आपके लिए, जिसको करने के बाद आप चार वीक के बाद इस कंडीशन में रहेंगे कि फिजिकल को आप अच्छी तरह से अटेम्प्ट कर पाए। और यदि आपके अंदर थोड़ा भी नेचुरल पावर रहा और आपने ठीक से इसको will power से आपने कर लिया तो आप निश्चित रूप से फिजिकल को पास कर लेंगे। जैसी आपकी कंडीशन है फिजिकल की, इस बार महू एआरओ और भोपाल एआरओ की सभी की कंडीशन खराब है, लेकिन फिर भी आर्मी वालों को इतने बच्चे मिल जाएंगे जितने उनको फिजिकल में क्वालिफाई करने हैं। यदि आपको फिजिकल क्वालिफाई करना है तो आप मेरे इस वर्कआउट को फॉलो करिए, निश्चित रूप से आपको एक बेहतरीन वर्कआउट मैं बनाकर दे रहा हूँ, जिसके अंदर स्ट्रेंथ भी है, इंड्योरेंस भी और स्पीड भी है। चार वीक का मैंने ऐसा वर्कआउट प्लान किया है जिसको करने के बाद आपको निश्चित रूप से लाभ मिलेगा। आप इस वर्कआउट करते वक्त आपको क्या अनुभव हो रहा है, किस किस शेड्यूल को जो मैंने बताया उसको किस तरह से आप कर पा रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं, कितना टाइमिंग आ रहा है, कितना नहीं आ रहा है। आप कोशिश करेंगे तो पहला वीक आपको कठिन लगेगा, लेकिन second week, third week, fourth week आते आते आपको ये वर्कआउट ईजी लगने लगेगा। अब आपकी मजबूरी है, आपको करना ही पड़ेगा, क्योंकि आपके पास और कोई चारा नहीं है। आप बेसिक वर्कआउट नहीं कर सकते, सीधे सीधे आपको स्पीड वर्कआउट की तरफ आना है। मैंने इस वर्कआउट के अंदर इंड्योरेंस और स्ट्रेंथ और स्पीड तीनों का एक समावेश किया है। यदि आप लोगों को ठीक लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इसके बाद में आप लाइक भी कीजिए। ऐसे लोगों को शेयर कीजिए जो सेल्फ तैयारी करते हैं या जिनको तैयारी करने में अभी थोड़ा असमंजस्य है। तो अब हम शुरुआत करते हैं पहले दिन के वर्कआउट से। पहले दिन मतलब डे वन पे लेके आता हूँ आपको। डे वन यहाँ पर देखेंगे आप, डे वन मतलब मंडे, आज जो तारीख है, आज तारीख जो है इकतीस तारीख है, और आपको जो तीन तारीख से तीन तारीख को मंडे आने वाला है। मंडे के दिन आप लोग क्या है, मंडे के दिन आप डे ओपनिंग रहेगा, पहला दिन रहेगा आपका तीन तारीख को। तो मंडे को आपको क्या करना है, ग्राउंड पर जाना है, अच्छा वार्म अप करना है। वार्म अप के बाद आपको आठ किलोमीटर कंटिन्यू रन करना है। आठ किलोमीटर कंटिन्यू रन मतलब लगातार आपको दौड़ना है। और जो अच्छा कर रहे हैं उन लोगों के लिए पेस बता दूं कि आपको पाँच मिनट प्रति किलोमीटर की रफ्तार से दौड़ना है। तो चालीस मिनट के अंदर आप चालीस, इकतालीस या उनचालीस मिनट के अंदर इजीली आप आठ किलोमीटर लगा सकते हैं। जो लोग अभी बिगिनर है या शुरुआत किया है, जो आठ किलोमीटर तक नहीं जा सकते, वो छः किलोमीटर कम से कम लगाएं। और जो भी उनसे जितना भी पेस आए वो कितने पाँच मिनट, साढ़े पाँच मिनट, छः मिनट जितने प्रति किलोमीटर की रफ्तार से दौड़ सके दौड़े। पर आप थोड़े अच्छे हैं तो आठ किलोमीटर तक दौड़ने की कोशिश करें। उसके बाद आपको चिनअप लगाना है, पुशअप्स लगाना है, कोर एक्सरसाइज करना है। चिनअप इसलिए लगाना है क्योंकि चिनअप भी आपका वहाँ एक टास्क है, चिनअप भी आपको एक इवेंट अटेम्प्ट करना है, छह चिनअप कम से कम लगाना है, तो चिनअप की तैयारी भी आप स्टार्ट कर दें। उसके बाद पुशअप्स लगाना है, पुशअप इसलिए लगाना है ताकि आपका चेस्ट जो है डेवलप हो, क्योंकि वहाँ पर आपका हाथों हाथ चेस्ट भी नप जाएगा। वहीं आपको कोर एक्सरसाइज करना है, ग्रुप ऑफ मसल्स होता है ये, आपकी एब्डोमेन मसल्स होती है, ऑब्लिक मसल्स होती है, लोअर जो आपकी बैक, लोअर बैक होता है वहाँ, और आपकी हिप का अपर हिस्सा होता है, तो पूरा ग्रुप ऑफ मसल्स होता है। तो ये आपको कोर एक्सरसाइज जितनी स्ट्रॉन्ग करेंगे इतना आप फिजिकल के अंदर अच्छा परफॉर्मेंस दे पाएंगे। साथ ही आपको कूल डाउन वो करना है, कूल डाउन मतलब स्लो स्लो रन करना बीस पच्चीस मिनट, ताकि आप लोग इतना वर्कआउट करेंगे तो लैक्टिक एसिड आपकी बॉडी में जमेगा, तो उसको रिलीज करने के लिए आपको कूल डाउन जरूरी है। जैसे वार्म अप जरूरी है, ये वर्कआउट जरूरी है, ऐसा लास्ट में कूल डाउन भी बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। अब हम करते हैं डे टू की बात करते हैं। डे टू पे क्या आते हैं, डे टू पे हमने स्पीड पे आ गए क्योंकि हमने पहले दिन इंड्योरेंस किया। सेकेंड डे स्पीड पे करेंगे हम, सेकंड डे स्पीड पे आप करेंगे दो सौ मीटर की आठ रेपिटेशन लगाएंगे। हर रेपिटेशन आपका तीस तीस सेकंड का होना चाहिए। जो अच्छा लगा रहे हैं वो तीस तीस का लगा सकते हैं, जो लोग अभी बिगनर है नहीं लगा सकते वो बत्तीस तैंतीस का भी लगा सकते हैं। हर रेपिटेशन के बीच में आपको तीन मिनट का रेस्ट करना है, एक दो सौ लगाएंगे और तीन मिनट का रेस्ट करेंगे। इस तरह से आपको आठ रेपिटेशन पूरे करना है। Cool down and stretching exercise यहाँ पर लिखी है आपको, cool down stretching exercise compulsory आपको पर डे करना है, क्योंकि लैक्टिक एसिड आपको जकड़ लेगा, उससे रिड्यूस करने के लिए आपको ये करना है। साथ ही आपको जो मैंने इसके अंदर चिनअप और पुशअप्स नहीं लिखी, चिनअप पुशअप इसने लिखी क्योंकि हमने पहले दिन लगा ली थी, सेकंड डे रेस्ट करेंगे। और दोस्तों अब इस वर्कआउट को मैंने आपको सिंगल सिंगल टाइम का बनाया, सुबह का बनाया, शाम का नहीं बनाया, क्योंकि आप लोग दो टाइम वर्कआउट नहीं कर सकते। दो टाइम वर्कआउट करेंगे तो रिकवर नहीं हो पाएंगे। सुबह साढ़े सात आठ बजे तक वर्कआउट करेंगे, शाम को पाँच छः बजे फिर ग्राउंड पे आ जाएंगे, तो आपका जो है दस ग्यारह घंटे में रिकवर नहीं हो सकता क्योंकि आप बिगनर है। तो मैंने एक ही टाइम वर्कआउट बनाया ताकि चौबीस घंटे बाद आप अच्छा फ्रेश बॉडी लेकर आए और वर्कआउट को अप्लाई कर सके। तो ये सिंगल टाइम का वर्कआउट है, एक ही टाइम आपको करना है। अब डे थ्री आप सुबह आएंगे, सुबह आपको क्या करना है, चार किलोमीटर फास्ट रन करना है, क्योंकि यहाँ पर आप देखेंगे कि मैंने लिखा है चार किलोमीटर फास्ट टेम्पो रन। आपको टेम्पो रन करना है, टेम्पो मतलब कि आपको थोड़ा फास्ट भागना है। आपका प्रति किलोमीटर जो पाँच मिनट का था, आप पाँच किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से, पाँच किलोमीटर प्रति किलोमीटर, पाँच किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ लगाते हैं, तो आप जो है चालीस मिनट में आठ किलोमीटर लगा रहे थे, लेकिन उसका जस्ट आधा मैंने यहाँ पर कर दिया, चार किलोमीटर कर दिया, आठ की बजाय चार कर दिया है।
तो यहाँ पर आपको थोड़ा तेज दौड़ना पड़ेगा, रफ्तार बढ़ानी पड़ेगी। तो पाँच मिनट के बजाय आपको साढ़े चार मिनट में या सवा चार मिनट में दौड़ने की कोशिश करें। अट्ठारह मिनट उन्नीस मिनट के अंदर आप जो है ये चार किलोमीटर की रेस पूरी करने की कोशिश करें। ये टेम्पो रन होता है। टेम्पो रन एक बहुत ही स्पोर्ट्स साइंस का लैंग्वेज है और बहुत अच्छी एक तरह का शेड्यूल है, जिसको करने के बाद ये सिर्फ स्पीड वर्क में किया जाता है। स्पीड वर्क में करने से आपको बहुत अच्छा लैक्टिक थ्रेशोल्ड आपकी बॉडी के ऊपर डेवलप होता है। तो ये बहुत अच्छा है, आपको इस डिटेल में आगे कभी बताऊंगा। उसके बाद आपको एबीसी एक्सरसाइज करना है। उसके बाद छः से आठ स्ट्राइड लगाना है। एबीसी एक्सरसाइज चार से पाँच कर लें और साथ में छः से आठ स्ट्राइड लगा लें। स्ट्राइड मतलब आपको अस्सी से पिचासी परसेंट के एफर्ट के साथ में थोड़ी स्टेप को लंबी करके आपको लगाना है, आठ स्ट्राइड लगाना है। Cool down stretching exercise compulsory आपको पर डे करना है। Cool down slow slow run करने के बाद स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज करना है अच्छे से। चिनअप लगाना है, पुशअप्स लगाना है। चिनअप और पुशअप्स आपको फिर वापस लगाना है, एक दिन छोड़ के। डे वन पे लगाई थी, डे टू पे नहीं लगाया, डे थ्री पे फिर से लगाएंगे। और बीच में बीच में आपको इलेक्ट्रोलाइट वाटर पीना है, जिसके अंदर आपको इलेक्ट्रोल पाउच हो, फ्रूटोलाइट पाउच हो या फिर नींबू पानी नमक का घोल हो। अब बीच बीच में पीते रहना क्योंकि गर्मी बहुत तेज है, ताकि आपको रिकवरी मिलती रहे। अब चलेंगे डे फोर को। डे फोर का वर्कआउट स्पीड रिपीटिशन का है, पेस पेस सेटिंग का है, पेस वर्कआउट है। आपको थोड़ा सा टफ लगेगा लेकिन आपको करना पड़ेगा क्योंकि इसके अलावा कोई चारा नहीं है आपके साथ में। यहाँ मैंने लिखा है डे फोर में दो हज़ार मीटर का एक रिपीटेशन लिखा है, जिसका टाइमिंग मैंने लिखा है आठ मिनट से टू आठ दस, आठ मिनट या आठ दस, आठ मिनट दस सेकंड में लगाएं आप। उसके बाद में फिर आपको बारह सौ का एक रिपीटेशन लगाना है, चार मिनट से चार दस का। आठ सौ मीटर का एक रिपीटेशन लगाना है, दो मिनट पैंतीस सेकंड से दो मिनट चालीस सेकंड के आसपास का। फिर चार सौ का एक लगाना है, एक मिनट आठ सेकंड से एक मिनट दस सेकंड के आसपास। अब ये सारे रिपीटेशन आपको लगाना है, तो इनके बीच में रेस्ट भी करना होगा। हर रिपीटेशन के बीच में मैंने रिकवरी रेस्ट लिखा तीन मिनट से पाँच मिनट, तीन मिनट या पाँच मिनट। आपको लग रहा है तीन मिनट में हम रिकवर नहीं कर पा रहे तो पाँच मिनट की रिकवरी आप यहाँ पर ले लें। पूरा वर्कआउट फिनिश होने के बाद में थोड़ा इलेक्ट्रोलाइट वाटर पिए, जिसके अंदर आप जो है इलेक्ट्रॉल पाउच हो या फिर आपका फ्रूटोलाइट हो या फिर जो है नींबू पानी और नमक का घोल मिला बनाकर लाएं और उसके बाद में उसको थोड़ा पिए और फिर बीस minute slow slow recovery run करें। ये डे फोर का वर्कआउट हो गया। अब डे फाइव पे आ जाते हैं हम वापस डे फाइव पे इंड्योरेंस की तरफ आए। इंड्योरेंस बनाना आपको, तो यहाँ पर मैंने लिखा है स्लो फास्ट रन तीस मिनट तक। तीस मिनट तक आपको स्लो फास्ट रन करना है। उसके अंदर क्या करना है, पहले जो दो मिनट दौड़ेंगे आप दो मिनट के अंदर आपको फास्ट दौड़ना है और दो मिनट के अंदर आप पाँच सौ पचास से छह सौ मीटर तक की दूरी को तय करें। कितनी करें, पाँच सौ पचास से छह सौ मीटर की दूरी आपको तय करना है दो मिनट के अंदर। उसके बाद फिर एक मिनट स्लो हो जाएंगे, स्लो स्लो जॉगिंग करें। स्लो स्लो जॉगिंग के अंदर दो मीटर, दो सौ मीटर या ढाई सौ मीटर के आप डिस्टेंस कवर करें। फिर वापस से दो मिनट का समय लेकर फास्ट भागें, फिर वापस एक मिनट स्लो करें। ऐसा दो मिनट के अंदर छह सौ मीटर के आसपास आपको जाना चाहिए और एक मिनट के अंदर स्लो स्लो जॉगिंग करके आपको दो सौ ढाई सौ मीटर की दूरी तय करना है। वॉकिंग बिल्कुल नहीं करना है, तीस मिनट तक लगातार आपको दौड़ना है। उसके अंदर आपको दो मिनट फास्ट करना है जिसमें छह सौ मीटर का की दूरी हो, एक मिनट के अंदर दो ढाई सौ मीटर की दूरी स्लो स्लो। चिनअप लगाना है, पुशअप्स लगाना है और एबीसी एक्सरसाइज करना है चार पाँच। ये आपका डे फाइव का वर्कआउट हो गया।
फिर हम चलेंगे डे सिक्स की तरफ। ये वीक का आखिरी है, आपका शनिवार आ गया। यहाँ पर यहाँ पर आपको 800 मीटर की दो रिपीटेशन लगाना है। एक रिपीटेशन आपका दो मिनट चालीस सेकंड का होना चाहिए, फिर सेकंड रिपीटेशन फिर दो मिनट चालीस सेकंड के आसपास का हो। यहाँ पर 600 मीटर का एक रिपीटेशन लगाना है जो एक मिनट पचास सेकंड का हो। फिर 400 मीटर का एक लगाना है जिसका टाइमिंग एक मिनट आठ सेकंड के आसपास हो। फिर 200 के आपको दो लगाना है जो बत्तीस सेकंड के आसपास के हो। इन रिपीटेशन के बीच में भी आपको रिकवरी के लिए तीन से पाँच मिनट का रेस्ट लेना है। पाँच मिनट का रेस्ट, पाँच पाँच मिनट का रेस्ट इसके बीच में ले सकते हैं और 200 मीटर में आपको तीन मिनट का रेस्ट लेना है। फिर आपको चिनअप लगाना है, पुशअप्स लगाना है, कोर एक्सरसाइज करना है और बाद में 20 मिनट रिकवरी रन करना है, क्योंकि वर्कआउट हैवी है, स्पीड का है। इसके अंदर आपके जो है आपके मांसपेशियों पर लैक्टिक एसिड जम चुका होगा, तो यहाँ पर उसको रिलीज करने के लिए 20 minute slow slow recovery run करना है। अब दोस्तों ये डे सिक्स तक हम यहाँ पर आ गए। अब डे सिक्स पे यहाँ पे आने के बाद हमारा जो है डे सेवन जो होता है, उस डे सेवन पे क्या होता है, डे सेवन पे संडे आ जाता है। संडे के बाद फिर हम मंडे के दिन वापस जाएंगे। एक वीक वर्कआउट खत्म कर दिया, एक मिनट का वर्कआउट, एक वीक का वर्कआउट कर लिया, तो हमारा आउटपुट भी देखना चाहिए कि हमने हमारा टाइमिंग में क्या सुधार हुआ। तो हमें सोलह सौ मीटर का टाइमिंग यहाँ पर डे मतलब वीक का जो सेकंड वीक का जो फर्स्ट डे होगा वहां पर हम क्या करेंगे, हमारा सोलह सौ मीटर का टाइमिंग लेंगे। सोलह सौ मीटर टाइमिंग लेने के बाद फिर से आप आठ किलोमीटर कंटिन्यू रन करेंगे, वही चिनअप पुशअप्स लगाएंगे, एक्सरसाइज करेंगे। फिर डे टू पे जाएंगे, डे टू के ऊपर आपका जो वर्कआउट एज इट इज लिखा ऐसा कैसा करेंगे। फिर आप जो है दो वीक वर्कआउट पूरा करने के बाद फिर से डे वन पे जब आएंगे, फिर यहाँ सोलह सौ मीटर का टाइमिंग लेंगे, फिर से इस वर्कआउट को कंटिन्यू करेंगे। ऐसे एक दो तीन चार वीक लगातार आपको करना है। आपको टाइमिंग जो है आपको डे वन पे यहाँ पर टाइमिंग लेने के बाद फिर आठ किलोमीटर कंटिन्यू करना है और उसके बाद आगे का वर्कआउट कंटिन्यू करते जाना है। तो मेरे ख्याल में आप समझ गए होंगे। एक वीक पूरा करने के बाद आपको फिर से जब आपका मंडे आएगा तो आपको टाइमिंग ट्रायल लेना है। और अच्छा आपको वर्कआउट बना के बताऊंगा। यदि आपको इस वर्कआउट को करने में आसानी हो रही है या फिर आपको इस वर्कआउट को करने में कठिनाई हो रही है, जो टाइमिंग मैंने बताया वो टाइमिंग आप कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं, और आप बहुत अच्छा कर रहे हैं और आपको लास्ट एक वीक का स्पीड वर्कआउट चाहिए जिसके अंदर आपका बेहतरीन परफॉर्मेंस निकल के आए, जो बच्चे बहुत अच्छा कर रहे हैं उन लोगों के लिए आप यदि कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे तो मैं आपको लास्ट एक वीक का वर्कआउट बनाकर जरूर डालूंगा, स्पीड वर्कआउट। और आप इस चैनल पे नए हैं, इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इसकी लिंक को अधिक से अधिक शेयर कीजिए। जो बच्चे अभी तक वर्कआउट के लिए कंफ्यूजन नहीं, हम क्या करेंगे बीस दिन में, उन लोगों के लिए इससे अच्छा वर्कआउट नहीं हो सकता है। यह मेरा दावा नहीं है, और अच्छे वर्कआउट बनाने वाले अच्छा वर्कआउट बना सकते हैं, लेकिन मैंने अपने पच्चीस साल के अनुभव का, का यहाँ समावेश किया है। यदि आपको लग रहा है कि वर्कआउट अच्छा है तो कमेंट बॉक्स में जय हिंद लिखिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।